आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारे मूंग दाल चीले की रेसिपी। ये चीले हम बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर लेंगे और खाने में सुपर टेस्टी हैं। सबसे पहले ये चीले बनाने के लिए आपको चाहिए मूंग की दाल। तो मैंने यहाँ पर आधा कप मूंग की दाल ली थी और इसे अच्छी तरीके से चार पाँच बार धोया और फिर इसे मैंने चार घंटे के लिए पानी में भीगने रख दिया। अब ये जो दाल है अच्छी तरीके से भीग चुकी है, अच्छी तरह फूल चुकी है। तो अब आपको इसका ये पानी निकाल देना है और फिर से दो बार इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। तो पानी को निकाल देते हैं और अब आपको एक मिक्सी का जार लेना है और इसमें ये दाल आपको डाल देनी है। तो सारी दाल को हम डाल देते हैं। ये देखिए हम मूंग की दाल के चीले बना रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है आप इसे बिना पानी के पीसें, आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है और दो इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, इन्हें रफली कट कर लिया है, ये इसमें डाल दिए हैं। इससे जो चीला है बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि इसे दाल को पीसने में आसानी हो। जब हम पकौड़े वगैरह के लिए दाल पीसते हैं ना तो उसमें पानी नहीं डालते हैं, लेकिन चीला बनाने के लिए आप थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस सकते हैं। ये देखिए दाल हमने पीस के तैयार कर लिया है, इसे हमने हल्का सा दरदरा रखा है, बहुत मोटा नहीं रखेंगे, बस हल्का सा दरदरा रखें। तो बस अब ये जो पेस्ट है इसे आपको एक बाउल में निकाल लेना है। तो दाल को हमने निकाल लिया है इसमें। और अब हम ये जो चीले हैं ना इन्हें बहुत ही चटपटा टेस्टी बनाएंगे। तो इसके लिए आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी है इसमें, आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर अच्छे कलर के लिए, और आधा चम्मच इसमें मैंने नमक डाल दिया है। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और साथ ही इसमें जा रहा है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारे मसालों को इसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार थोड़े कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से टेस्टी से ये चीले बनके तैयार हो जाते हैं, तो आप भी इन्हें अपने घर ज़रूर बनाएं। अब इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल दें क्योंकि ये जो दाल है इसे हल्का सा पतला करेंगे। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब ये जो मूंग की दाल के चीले हैं बहुत ही क्रिस्पी करारे बने हैं, तो इसके लिए आप क्या करें, दो चम्मच लेना है आपको चावल का आटा और इसमें ये चावल का आटा डाल देना है और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। देखिए चावल का आटा डालने के बाद ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, तो आप क्या करें इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दें और पानी डालने के बाद अच्छी तरीके से ऐसे मिक्स कर लें। अब ये देखिए ये जो बैटर है एकदम परफेक्ट है, ऐसा ही बैटर हमें मूंग की दाल चीला के लिए चाहिए। अब मैंने गैस पर एक तवा रख दिया है और तवा को आपको ऑयल लगाकर हल्का सा चिकना कर लेना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे। अब ये एक लैडल भर के मैंने इसमें ये बैटर डाला है और देखिए जैसे ही बैटर डाला लैडल को हमने बीच में से हल्के हाथों से घुमाना स्टार्ट किया है। इस तरह हल्के हाथों से घुमाएंगे, ये देखिए बहुत ही बढ़िया चीला तैयार हो गया है। चीला का साइज़ आप अपने अनुसार थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर अब इसे आप सिकने दें। ये देखिए ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया और हल्का हल्का ये ड्राई भी हो चुका है। तो अब आप इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल दें और थोड़ी देर इसे और सिकने दें। अब देखिए ये पूरी तरीके से ऊपर से सूख चुका है।
तो बस अब आपको इस तरीके से इसे निकाल लेना है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। ये देखिए, कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही आसानी से ये चीला निकल जाता है। तो बस अब आपको इसे पलट देना है और पलट कर आप इसे दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। तो ये मैंने पलट दिया है, कलर देखिए कितना शानदार आया है ना, डार्क गोल्डन ब्राउन ये हो चुका है। तो दबा दबा कर अब दोनों ही तरफ से हल्का सा इसे सेक लें ताकि से ये दोनों ही तरफ से अच्छा क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए दोनों ही तरफ से बहुत ही बढ़िया तरीके से ये सेक चुका है और बहुत ही क्रिस्पी करारा बना है। तो बस अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह आप सारे चीले आप बनाकर तैयार करें और इन्हें खट्टी मीठी इमली की चटनी और धनिए की चटनी के साथ सर्व करें। तो टेस्टी चीला हो चुके हैं बनकर तैयार। आप भी अपने घर पर इसी तरह चटपटे टेस्टी चीला ज़रूर बनाएं। ये देखिए आपको इन्हें तोड़कर दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बने हैं। तो जब भी आपको कुछ अच्छा खाना हो तो ये चीले अपने घर ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।